दोस्तों, अगर आपके पास यहाँ पर फास्टैग है, चाहे जिस बैंक का होगा, तो आप यहाँ पर सावधान हो जाओ, क्योंकि यहाँ पर फास्टैग को लेके एक बहुत ही बड़ी खबर जो है निकल के आ रही है। अगर आपने अपने गाड़ी में किसी भी बैंक का यहाँ पर फास्टैग जो है लगवा रखा है तो वो जो है 31 जनवरी 2024 के बाद कोई भी काम का नहीं रहेगा, अगर आप यहाँ पर अपने फास्टैग में अपना केवाईसी जो है अपडेट नहीं करोगे तो। इसलिए आज के इस वीडियो में हम जो है बात करने वाले हैं कि आप जो है अपने फास्टैग में अपना केवाईसी स्टेटस जो है चेक कैसे कर पाओगे और अपना केवाईसी अपने फास्टैग में अपडेट कैसे कर पाओगे, ताकि आपका फास्टैग यहाँ पर बंद ना हो, क्लोज ना हो, आपका फास्टैग यहाँ पर बेकार ना हो। ठीक है, तो इसको चेक करने के लिए आपको क्या जो है करना होगा, आइए मैं आपको लाइव जो है करके दिखाता हूं। आप लोग देख सकते हो मेरे पास यहाँ पर पेटीएम पेमेंट्स बैंक का फास्टैग है। तो फास्टैग में अपना केवाईसी चेक करने के लिए, अपना केवाईसी अपडेट करने के लिए आप एक काम करना, यहाँ पर अपने सबसे पहले फोन को ओपन कर लेना। अब भाई लोग फोन को ओपन करने के बाद आप एक काम करना, अपने फोन पे आप जो है माई फास्टैग ऐप को डाउनलोड कर लेना। वीडियो डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक मिल जाएगा या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप एक काम करना, नीचे चले आना, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा log in to bank portal, यहाँ पर टैप करना। आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर आपको कई सारे बैंक मिल जाएंगे। तो आप एक काम करना, यहाँ से अपना बैंक जो है चूज कर लेना। आपका जोन सा भी बैंक का फास्टैग आपने लगवाया होगा वो बैंक पे आप यहां से क्लिक कर देना, आपका बैंक यहां पर ओपन हो जाएगा। यहां पर लॉगिन करने का पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा हम यहां पर वेट करते हैं, ये जो है ओपन हो जाएगा अभी। अब भाई लोग ये जैसे ही ओपन हो जाता है, आप एक काम करना, यहाँ पर ढूंढ लेना, आपको जहां भी यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन मिले वहीं पर टैप कर देना। लॉगिन करने के लिए आपको अपना यूजर नेम पासवर्ड यहाँ पर डाल के इस पे लॉगिन करके अपने फास्टैग पे आपको अपना केवाईसी यहाँ पर अपडेट कर लेना होगा। इंस्टेंट आपका केवाईसी आपके फास्टैग में यहाँ पर अपडेट हो जाएगा, आपका फास्टैग यहाँ पर बंद नहीं होगा। ये बहुत ही कमाल का तरीका है अपने फास्टैग में अपना केवाईसी जो है अपडेट करने का। और अगर आपके पास यहाँ पर पेटीएम पेमेंट्स बैंक का फास्टैग है, जो कि मेरे पास यहाँ पर है, तो आपको अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक के फास्टैग में अपना केवाईसी कैसे अपडेट करना होगा वो भी आप यहाँ पर जान लो। तो अगर आपका यहाँ पर पेटीएम पेमेंट्स बैंक का फास्टैग है तो उसके लिए आप एक काम करना, आप अपने पेटीएम ऐप पे अगर आपका फुल केवाईसी होगा तब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपका केवाईसी यहाँ पर फास्टैग में ऑटोमेटिक यहाँ पर अपडेट है। अगर आपका पेटीएम में फुल केवाईसी नहीं है तो आप एक काम करना, पेटीएम में अपना फुल केवाईसी कंप्लीट कर लेना ताकि आपका फास्टैग में केवाईसी यहाँ पर अपडेट हो जाए। केवाईसी करने के लिए आप एक काम करना, यहाँ पर केवाईसी जो है लिख के सर्च कर देना। अब भाई लोग यहाँ पर लिख के सर्च करोगे, आपके सामने नीचे एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा केवाईसी स्टेटस का, यहाँ पर टैप करना, आपके सामने केवाईसी करने का पेज ओपन हो जाएगा। मेरा केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट है, आपके सामने ऑप्शन ओपन हो जाएगा, अपना केवाईसी कंप्लीट कर लेना, आपका फास्टैग में अपडेट हो जाएगा। तो यही जो है तरीका है अपने फास्टैग में अपना केवाईसी चेक करने का, अपडेट करने का। I hope आप जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो जो है पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करके, चैनल को Subscribe करके, बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को जितना हो सके आगे जो है शेयर कर दो, ताकि लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए, लोग जो है परेशान ना हो केवाईसी अपडेट को लेके अपने फास्टैग में।